नमस्कार आप सभी को, मेरा नाम है ASHOK VEER यादव एडवोकेट और मैं आप सभी के लिए लीगल एडवाइसर वीडियोस अपलोड करता हूँ, जो कि आप सब लोग उसको लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, शेयर करते हैं और सब्सक्राइब भी करते हैं। और अब तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सामने लाल रंग का बटन है, तुरंत प्रेस करिएगा ताकि आने वाले टाइम में आपके लिए नई जानकारी मिल सके और आप इस जानकारी से अवेयर हो सकें। तो बहरहाल आज हम बात करते हैं कि जब किसी व्यक्ति के साथ में कोई घटना होती है, चाहे वो आम व्यक्ति हो या फिर कोई और व्यक्ति हो जिसके पास किसी प्रकार की कोई घटना घटी हुई है, चाहे वो मारपीट की हो या फिर किसी गंभीर किसी अपराध की हो, ऐसे समय पर क्या है कि जो व्यक्ति है अगर वो थाने में जाता है किसी व्यक्ति की रिपोर्ट लिखाने के लिए, मतलब अपनी रिपोर्ट लिखाने के लिए, तो वहाँ की जो पुलिस है वो किसी ना किसी प्रकार से आनाकानी करती है और मतलब टालना शुरू करती है और या फिर कभी-कभी फटकार भी देती है, जिसकी वजह से जो है वो अपराध जो है वो दर्ज नहीं हो पाता है और जो सामने वाला व्यक्ति है वो डर जाता है और फिर वो जाके चुपचाप घर बैठ जाता है। लेकिन अब ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपके साथ में अगर कोई घटना हुई है और आप अगर थाने में जाते हैं तो आपको अगर आपकी FIR वगैरह नहीं दर्ज करी जाती है तो फिर आपके पास भी एक अधिकार है जिसके द्वारा आप उस पुलिस वाले के जो आपसे मना कर रहा है या फिर आनाकानी कर रहा है या फिर टाल रहा है या फिर उसका मन नहीं है दर्ज करने के लिए FIR, तो फिर आपके पास रास्ता है कि आप उस व्यक्ति के खिलाफ या फिर उस, उस पुलिस वाले के खिलाफ भी आप कार्रवाई करा सकते हैं, उस पुलिस वाले को भी जेल में भिजवा सकते हैं। तो आज मैं आपको इसीलिए बताऊँगा कि आपका भी एक अधिकार है, आपका भी एक, एक, एक कानूनी राइट है जिससे कि आप उसको इस्तेमाल करके अपने परेशानी में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और आप अपने साथ हुई घटना को रजिस्टर करा सकते हैं। अगर वो रजिस्टर नहीं करता है तो आप उसके खिलाफ क्या क्या कार्रवाई करा, करा सकते हैं, मैं आपको वही बताऊँगा। तो बहरहाल उससे पहले मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप तुरंत सब, सब्सक्राइब करिएगा, सामने लाल रंग का बटन है जो प्रेस करिएगा और वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। अगर आप पूरा नहीं देखेंगे तो फिर आधी अधूरी जानकारी रहेगी और वो किसी काम की आपकी नहीं रहेगी। तो ये जो प्रोसीजर है वो कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। जैसे किसी व्यक्ति है, कोई व्यक्ति के साथ में कोई भी घटना हो सकती है, क्योंकि अपराध कहीं पर भी जन्म ले सकता है, चाहे वो चोरी का हो, लूटपाट का हो, मारपीट का हो या कोई और भी हीनियस ऑफेंस हो, वहाँ पर भी हो सकता है। जब एक व्यक्ति के साथ में जब ऐसा अपराध होता है उसके बाद जो है वो अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन यानी कि अपने थाने में ही जाता है, जहाँ पर वो अपने न्याय की गुहार लगाता है, कहता है कि सर मेरे साथ में मारपीट हुई है या मेरे साथ में ये घटना हुई है और मुझे जो है मुझे न्याय दिलाया जाए और मेरी FIR दर्ज करके जो सामने वाला व्यक्ति है जिसने मेरे साथ घटना घटित की है उसको गिरफ्तार किया जाए। तो यहाँ पर जो है जो ब्लैकमेलर है या फिर कोई और भी व्यक्ति हो सकता है या मारपीट का आपने आपके साथ में करी वो एक्यूज हो सकता है, कोई भी व्यक्ति हो सकता है जिसके खिलाफ आप FIR दर्ज करा रहे हैं। तो अगर आप थाने में जाते हैं तो आपने देखा होगा कि कुछ पुलिस वालों का जो व्यवहार है वो आम जनता के साथ बहुत गलत होता है, उसमें कि गाली गलौच भी कर देते हैं कुछ। आपने देखा होगा कि आ, सोशल मीडिया पे ऐसी बहुत सारी वीडियोस मिल जाएँगी आपके लिए जहाँ पर पुलिस वाला जो है वो एक आम आदमी को FIR रजिस्टर करने से पहले गाली दे रहा है उसको, या उसकी रजिस्टर नहीं कर रहा है, उसको परेशान कर रहा है, उसको कह रहा है कि तुम घर जाओ कुछ नहीं होगा, ऐसे इस तरीके से मना कर रहा है या फिर तो ऐसे समय पर आपको क्या करना है, किस तरीके से आपको इन सब चीज़ों से निपटना है और कैसे जो व्यक्ति सामने वाला है उसको मजबूर कर सकते हैं आप कि आप FIR दर्ज करें। कैसे? कानूनी रास्ता ये है कि सेक्शन 166 ए आईपीसी में है, जिसके द्वारा अगर आपकी FIR यानी कि आपके साथ घटना कोई भी हो सकती है, मैं कह रहा हूँ आपके साथ में ब्लैकमेलिंग हुई हो या आपके साथ में किसी प्रकार की ठगी हुई हो या कोई लूटपाट हुई हो या फिर कोई मारपीट हुई हो, मतलब अपराध कुछ भी हो सकता है। उसमें से अपराध के जो भी आपके साथ में अपराध हुआ है, आप थाने में जाते हैं और जाने के बाद अगर वो जो पुलिस वाला है जो ये कहता है आपसे कि आपकी FIR दर्ज नहीं होगी या फिर आपको टाल रहा है या डांट रहा है, धमकी दे रहा है, तो आपको उसको बता दो कि मैं आप देखिए जो सेक्शन 166 ए आईपीसी है उसका आप अपराध कर रहे हैं, अगर आप नहीं दर्ज करेंगे तो मैं आपके खिलाफ जो है वो मुकदमा रजिस्टर कराऊंगा और आपके खिलाफ मैं कार्रवाई करवाऊंगा। तो आप ये बता देंगे तो डेफिनेटली आप जो व्यक्ति है वो थोड़ा बहुत समझ जाएगा कि इसको कानून के ज्ञान है, कानून की नॉलेज है, तो ये हो सकता है कि मेरे खिलाफ भी कुछ कार्रवाई ना करा दे। उसके बाद वो तुरंत आपकी FIR रजिस्टर कराएगा और रजिस्टर कराने के बाद आपको न्याय मिल जाएगा। क्योंकि ज़्यादातर देखा गया है कि थाने में अगर आप जाते हैं तो आपके साथ अमानवीय तो व्यवहार होता है और आपके साथ गलत चीज़ें भी होती हैं, गाली गलौज तो कॉमन चीज़ें आपको मिल, मिल भी सकती है, डांट भी मिल सकती है आपके लिए। आपने अब यहाँ सोच कर देखिए कि आपने आपके साथ एक तो अपराध हुआ, दूसरा और व्यक्ति हमारे साथ में गलत व्यवहार कर रहा है, तो फिर आपको वो सहने की आवश्यकता नहीं है बिल्कुल भी। आप उसको बता दें कि आप जो है सेक्शन 166 आईपीसी के तहत हैं और आपने जो है इसका अपराध किया है, अगर आप ये FIR दर्ज नहीं करते हैं तो मैं इसकी शिकायत जो वो ऊपर करूंगा, एसएसपी से, सीओ से, एसपी से या डीएम साहब से, या फिर आपके लोग जो भी उनके एसएचओ होंगे उनके द्वारा से भी आप कंप्लेंट कर सकते हैं, उनसे बता सकते हैं कि सर मेरे साथ मेरे मैं इनके साथ इनसे मिला था, इनको मैंने अपने अपनी बात बताई थी, इनसे मैंने कंप्लेंट की थी, लेकिन इन्होंने मेरी जो FIR है वो दर्ज करने के लिए मना कर दिया या फिर आनाकानी करी, कई दिन पेंडिंग हो गए, अभी तक FIR मेरी दर्ज नहीं हुई है। तो ऐसे समय पर आपको फिर जो सामने वाला व्यक्ति है, जो गवर्नमेंट सर्वेंट है, वो जो है वो मजबूर हो जाएगा और आपकी FIR उसको मजबूरन दर्ज करनी पड़ेगी और जब FIR दर्ज हो जाएगी उसके बाद इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो जाता है। तो ये चीज़ मैंने आपको कॉमनली ये बताई क्योंकि बहुत ज़्यादा मैं देखता हूँ कि अगर आप थाने में जाते हैं, देखिए आम जनता है, आप भी देखते हो, आप भी जाते हो कि आप जब थाने में जाते हैं तो वहां पर कुछ ना कुछ प्रकार से आपके साथ दुर्व्यवहार होता है या फिर आपको डांट दिया जाता है, भगा दिया जाता है या टाला टालम टोल कर किया जाता है कि वो जो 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 विक्टिम है वो किसी प्रकार से FIR दर्ज ना कराए। तो ऐसे समय पर आप जरूरी है कि आप वहां पर बता दें कि आपने जो है वो 166 ए का आईपीसी के तहत ऑफेंस किया है और इसकी जो शिकायत मैं एसएसपी साहब से करूंगा या फिर एसपी साहब से करूंगा या फिर सीओ साहब से करूंगा। तो यहां पर जब आप बताएंगे ना तो आप डेफिनेटली जो सामने वाला जो पुलिस वाला है वो तुरंत FIR दर्ज करेगा और नहीं करता है, एक परसेंट में मान लेकर चल लीजिए, अगर वो नहीं करता है तो उसने भी ऑफेंस किया है, उसकी आप शिकायत करेंगे तो आप डेफिनेटली उस पर मुकदमा दर्ज होगा और उसको सजा होगी और उसको जेल जाना पड़ेगा। तो ये चीजें जो है वो आपको जरूरी है कि आप इन चीजों का आपको ज्ञान होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए। जब आपके पास नॉलेज होगी तो आप किसी भी प्रकार से ना डरेंगे ना सहमेंगे और अपना जो आपके साथ घटना हुई है उसके लिए आपको न्याय मिलेगा। तो मेरी एक कोशिश थी कि आपको मैं जागरूक करूं इस चीज के लिए, ताकि आप भी किसी थाने में जाएं, तो किसी कोर्ट कचहरी में, कोर्ट कचहरी तो अलग चीज है, लेकिन थाने में अगर जाते हैं तो आपके साथ ना ही तो गलत गलत व्यवहार होगा, और होता है तो आप इस कानून का इस्तेमाल कर सकते हैं, इस कानून के बारे में उसको बता सकते हैं, ताकि वो जो है व्यक्ति किसी प्रकार से आपकी FIR दर्ज करे और उस पर कानूनी कार्रवाई करना स्टार्ट कर दे। वरना जो Police वाले हैं वो भी ये ना समझें कि हम हम किसी कानून के दायरे में नहीं आते हैं, वो भी कानून के दायरे में आते हैं, वो उनके खिलाफ भी कार्रवाई होती है और उनको भी जेल जाना पड़ता है। तो आप इस चीज से निश्चिंत रहें, बेफिक्र रहें और अपना जो भी आपके साथ अपराध हुआ है, गलत हुआ है, आप उसकी रिपोर्ट जो है वो तुरंत नियरेस्ट Police स्टेशन में कराएं, ताकि भविष्य में किसी प्रकार की और घटना आपके साथ घटित ना हो पाए। तो बस मैं इतना कहना चाहूंगा। और अगर आपको ये Video अच्छा लगा है तो तुरंत नीचे लाल रंग का बटन है, प्रेस करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और दूसरे लोगों के साथ भी इसको शेयर करिएगा। तो बस इतना कहना चाहूंगा। बाकी आज की Video देखने के आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।